नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन हैकर चैनल में आपका स्वागत है। तो आइए बात करते हैं abhrak bhasma के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले सारे वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। दोस्तों, abhrak bhasma एक आयुर्वेदिक औषधि है। कई प्रकार की आयुर्वेदिक दवाइयाँ बनाने में abhrak bhasma का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। पतंजलि, वैद्यनाथ, डाबर जैसी बड़ी कंपनियाँ abhrak bhasma बना रही है। बाज़ार में इनके जो प्रोडक्ट है वो अवेलेबल है। इसमें भरपूर मात्रा में आयरन, मैग्नीशियम, कैल्शियम जैसे जो तत्व है वो पाए जाते हैं। abhrak bhasma असल में अभ्रक की राख होती है, लेकिन इसमें कई और औषधियाँ मिलाकर इसको तैयार किया जाता है। abhrak bhasma आयुर्वेद में एक प्राचीन औषधि है। इसका उपयोग पुरुषों के विकारों, नसों की कमजोरी, लीवर रोग, बुखार, कमजोरी, हृदय रोग, नपुंसकता, टीबी जैसे रोगों को दूर करने में इस abhrak bhasma का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें भरपूर मात्रा में लोहा तत्व पाया जाता है जो पेट रोग, कफ रोग, वीर्य दोष को दूर करने में ये औषधि काफ़ी कारगर है। इसकी जो तासीर होती है वो ठंडी होती है। इस तरह पुरुषों के सेक्स संबंधी रोग, नपुंसकता, स्वपन दोष, मर्दाना कमजोरी, नसों की कमजोरी, सेक्स पावर बढ़ाने के गुण इसमें पाए जाते हैं। इसका स्वाद जो होता है वो कसैला होता है। abhrak bhasma को आप 125 मिलीग्राम से 250 मिलीग्राम की मात्रा तक इसको आप डॉक्टर के परामर्श के अनुसार दूध, घी या शहद या मक्खन के साथ आप इसका सेवन कर सकते हैं। सबसे जो बढ़िया अभ्रक भस्म होती है वो हिमालय से मिलने वाली होती है। दूसरे नंबर पर जो abhrak bhasma आती है वो पूर्वी देशों की आती है। पूर्वी देशों की जो भस्म होती है अभ्रक की वो दूसरे नंबर पे आती है। इसको लेने संबंधी आप बात करेंगे सावधानियों के बारे में। दोस्तों, किसी अच्छे डॉक्टर से परामर्श लेकर ही आप abhrak bhasma का इस्तेमाल जो है वो करें। डॉक्टर के कहे अनुसार ही आप इसकी मात्रा लें, इसका डोज लें। गर्भवती स्त्री किसी भी दवाई का सेवन करने से पहले डॉक्टर से परामर्श जरूर लें। इसका इस्तेमाल भोजन करने के बाद किया जाता है। अगर इसका सेवन करने से आपको अपने आप में कोई साइड इफेक्ट दिखे, जहां आपके दिल की धड़कन जो है वो तेज़ हो गई है, ऐसा कोई कंडीशन आप में आ गई है, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। मुझे आस है कि आपको abhrak bhasma के बारे में मैंने जो भी जानकारी दी आपको अच्छी लगी होगी। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें ताकि आने वाले सारे वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। धन्यवाद।